Hello dear students, welcome to Kotputli Law Education. आज हम बात करेंगे unmarried couples के ऊपर कि जो लोग होटल में रूम बुक करते हैं, साथ में मिलते हैं, तो क्या वो लीगल है या फिर इलीगल है, क्या गवर्नमेंट कुछ इसको लेकर रूल्स बना रखी है, जैसे पुलिस रेड हो जाती है तो क्या उनके कोई अधिकार नहीं होते कि जो वो पुलिस रेड से बच सके। तो ऐसे ही कंप्लीट डिटेल्स आज हम इस वीडियो में जानेंगे और आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि ऐसा unmarried couples ज़रूरी नहीं है कि कोई लीगल या इनलीगल तरीके से मिले, बहुत सारे रीजंस भी हो जाते हैं। तो ऐसे पुलिस से बच सकें और ऐसा कोई भी काम ना हो कि जो हम इलीगल कोई भी एक्ट में जो है फंसे, तो इसलिए आप वीडियो को ज़रूर देखें। साथ ही आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। देखो, ज़रूरी नहीं है कि कोई भी इलीगल तरीके से ही कोई जो है होटल के रूम बुक्स करे। देखो क्या होता है कि आज के जो प्रेजेंट टाइम है, जो कि बॉयज़ और गर्ल्स में कोई डिफरेंसेस नहीं करता है, साथ में घूमने भी जाते हैं, ठीक है, तो होटल को बुक आराम से कर सकते हैं, ठीक है, रात में भी रह सकते हैं, पूरी सिक्योरिटी रहती है होटल्स वगैरह में, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों टाइप से आपके जो होटल्स है वो आप बुक कर सकते हो। अब आती है बात कि क्या unmarried couples के लिए कोई गवर्नमेंट ने रूल बना रखे हैं, क्योंकि हम आए दिन न्यूज़ में, ठीक है, ये सब सुनते रहते हैं कि आज वहाँ पे रेड पड़ी, ठीक है, इतने कपल्स को जो है अरेस्ट किया गया, तो क्या ये सही है? जी नहीं, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि अगर हम रूल्स के बारे में देखें तो सिर्फ रूल्स जो हैं आपको फॉलो करने हैं, उसके बाद आपको ना तो कोई पुलिस पकड़ सकती है ना कुछ और, क्योंकि आप एकदम लीगली तरीके से जो है वहाँ पे होटल में स्टे कर रहे हो, कोई भी आपको परेशान नहीं कर सकता। तो देखो, रूल सिर्फ इतना है कि जब भी पुलिस अगर unmarried couples कोई भी होटल में स्टे कर रहे हैं, ठीक है, और पुलिस है जो केवल उनका अधिकार होता है कि वो सिर्फ पूछताछ भले ही कर लें, पर वो आपको अरेस्ट नहीं करेंगी। अगर आप जो फर्स्ट रूल है कि आप एज जो आपकी कंप्लीट हो, लड़की या लड़के 18 ईयर के जो और 21 ईयर जो है कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है, उसके बाद आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि आपका ये फंडामेंटल राइट है। लिव इन रिलेशनशिप में भी बहुत सारे लोग रह रहे हैं जिस पे भी कोई कानून भी रोक नहीं सकता, ठीक है। अगर दो जो कपल्स हैं, ठीक है, मतलब लड़का और लड़की है, ठीक है, तो उनका क्या होना चाहिए कि वो जो दोनों हैं वो बालिग होने चाहिए, मतलब मेजर होने चाहिए, 18 वर्ष पूरे होने चाहिए उनकी। पुलिस आपसे पूछताछ कर सकती है, ठीक है, पर इसमें क्या है, आपके पास एक वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, जैसे आधार कार्ड हुआ, वोटर आईडी कार्ड हुआ, ड्राइविंग लाइसेंस हुआ, जिस पे आपकी फ़ोटो, एड्रेस और डीओबी आपकी कंप्लीट हो, ठीक है, ऐसा आपके पास आईडी प्रूफ होना चाहिए और आपका ही आईडी प्रूफ होना चाहिए, कोई भी ऐसे गलत आईडी प्रूफ नहीं होना चाहिए कि किसी और का आईडी प्रूफ हो, ठीक है। तो ये अगर आपके पास दोनों चीज़ें जो कंप्लीट होती हैं तो आपको पुलिस है जो अरेस्ट नहीं कर सकती, ठीक है। वो सिर्फ आपसे भले ही पूछताछ ज़रूर कर सकती है, पर वो आपको हिरासत में नहीं ले सकती, ठीक है।
इसके बाद आता है कि जब आईडी प्रूफ और आपकी एज जो कंप्लीट है, उसके बाद ये होता है कि वहाँ पे अगर आप गए हैं तो चाहे लड़का हो या लड़की, दोनों की कंसेंट है, मतलब सहमति है जो फ्री होनी चाहिए, किसी के दबाव में आके नहीं होनी चाहिए, ठीक है, कि किसी के दबाव में आके आप मिल रहे हैं वहाँ पे या फिर आप स्टे कर रहे हैं, नहीं, आपकी जो कंसेंट है वो भी फ्री होनी चाहिए। तो ये तीनों चीज़ें हैं जो आपको पुलिस से बचाती हैं, ठीक है। और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 21 है जो कि हमें पूरा राइट देता है कि कोई भी जो अनमैरिड कपल है, ठीक है, वो अपनी मर्ज़ी से होटल में रुकने का पूरा जो राइट है वो रखता है, बस उनकी आपसी सहमति से हो, ठीक है। अगर कोई भी अगर वहाँ पे रुकते हैं या फिर कुछ भी इलीगल हो तो वो उसमें आप इन्वॉल्व ना हो, ठीक है। सारे चीज़ें लीगल होनी चाहिए, जो रूल्स बताए हैं वो सारे कंप्लीट होने चाहिए आपके। अगर फिर भी पुलिस है जो डराती है तो आप सिर्फ ये कह सकते हो कि हमारा आईडी प्रूफ है और हम खुद हैं, देख सकते हो आप वही हैं, ठीक है। तो इससे आपको कोई परमिशन नहीं दे रखी है, क्योंकि अगर आपको अपने रूल्स ही नहीं पता होंगे तो फिर वो आपको पुलिस है जो परेशान ज़रूर करेगी। तो इसलिए आपके पास ये जो रूल्स हैं ये सारे कंप्लीट होने चाहिए कि आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ हो, ठीक है, आपकी फ्री कंसेंट हो और एज है जो आपकी कंप्लीट हो। उसके बाद आपको होटल में आप चाहे कितने भी दिन स्टे करें, आपको कोई नहीं रोक सकता। तो ऐसी ही अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें।